आइए दोस्तों बहुत ही गहराई से समझते हैं कि आखिर ये bhajya sankhya और abhajya sankhya है क्या, किसे कहते हैं abhajya sankhya. तो आइए अब हम बहुत ही गहराई से समझ ही लेते हैं। तो सबसे पहले हम देख ही लेते हैं abhajya sankhya आखिर है क्या। तो इसका मैं साइज छोटा करता हूं और या, या आप यहां पर देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, abhajya sankhya. गाइज abhajya sankhya का इंग्लिश क्या होता है, prime numbers. ओके, तो यहाँ पर आपके सामने परिभाषा है, वो क्या है, सिंपल सी है। आप देखिए कि वे सभी संख्याएं जो एक से कटे तथा खुद से कटे। तो अब इसको समझना कैसे है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, दोबारा से पढ़िए कि वे संख्याएं जो एक से कटे तथा खुद से कटे। तो आइए इसको अब हम समझते हैं कि आखिर ये कह क्या रहा है। तो सबसे पहले आपके सामने दिख रहा है ये तीन, जी हाँ आपको तीन दिख रहा है। अगर हम तीन में अगर भाग लगाते हैं तो गाइज एक तो एक से कटेगा पूरा पूरा और एक तो आपका तीन से कटेगा। तो आपने अभी भी देखा, क्या देखा गाइज, यहाँ पर यही देखा कि वे सभी संख्याएं जो एक से कटे तथा खुद से कटे। तो यहाँ पर आपने देखा कि एक से कट गया तीन कटा और तीन से कटा, यानी तीन यहाँ पर दिया हुआ था और तीन से कट गया, यानी वो खुद से कटा। क्या और भी संख्या से इसको काट सकते हैं? नहीं काट सकते हैं गाइज। तो तीन हमारा क्या है, तीन हमारा एक prime number है। ओके, तो prime number को आपको यहाँ तक समझ आ गया हो। और एक और उदाहरण लेते हैं। तो आइए यहाँ पर सबसे पहले देखिए, यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है सात। क्या आपको सात एक prime number है? जी हाँ prime number है। कैसे? तो अगर सात को हम सात में जैसे ही भाग देते हैं तो एक से पूरा पूरा कटेगा और इसके साथ सात से पूरा पूरा कटेगा। क्या ये दोनों के अलावा और भी कोई संख्या से कटेंगे? नहीं कटेंगे। जी हाँ, सात भी हमारा क्या है, वो prime number है, यानी कह सकते हैं abhajya sankhya है। तो क्या आपको abhajya sankhya समझ आई कि नहीं आई? तो गाइस यहाँ पर जरा सा इसको मैं क्लियर कर ले रहा हूँ और मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं क्लियर कर ले रहा हूँ और इसके बाद देखिए, जी हाँ साथियों, यहाँ पर आप देखिए, तो एक बात और ख्याल रखिएगा कि abhajya sankhya की जो शुरुआत है ना वो कहाँ से होती है, तो आपको याद रखना है दो से। दो के बाद जो अगला आएगा prime number वो हमारा कितना आ जाएगा, दो के बाद हमारा तीन आ जाएगा और तीन के बाद हमारा कितना आ जाएगा दोस्तों, चार नहीं आएगा। क्यों, अभी मैं आगे बता रहा हूँ। दो हमारा क्या है prime number यानी abhajya sankhya, तीन हमारा क्या है abhajya sankhya और यहाँ पर पाँच हमारा abhajya sankhya है। और जाते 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 यहाँ पर पाँच की जगह सात हो जाएगा, सात की जगह ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह की जगह तेरह हो जाएगा और जाते जाते कहाँ तक जाएगी, अनंत तक। यानी कहाँ तक जाएगा कोई गारंटी नहीं है, अनंत तक। ओके, तो यहाँ पर हमारा कहने का मतलब ये हुआ कि abhajya sankhya आपको समझ आया कि नहीं आया, बस आपको यही चीज़ें ख्याल रखनी है कि वे संख्याएं जो एक से कटे और खुद से कटे। तो यहाँ पर जो मैंने उदाहरण दिया है ये सब संख्या में से आप टेस्ट ले सकते हैं। जैसे कि पाँच, पाँच को अगर हम काटते हैं तो एक से पूरा पूरा कटेगा और एक तो पाँच हिस्से कटेगा, बाकी और कोई संख्या से नहीं कटेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से आ गया होगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और समझते हैं आगे की चीज़ें। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से इसे लिखिए।
जी हाँ, तो आइए साथियों, अगला जो हमारा टॉपिक आ जाता है वो आ जाता है bhajya sankhya, जिसे इंग्लिश में बात करें तो composite numbers. ओके गाइस, यहाँ पर इसके सामने जो परिभाषा है ना वो क्या है, इजीली यहाँ पर आप समझ जाइएगा। तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा क्या हुआ है कि वे सभी संख्याएं जो एक से कटे, जी हाँ, वे सभी संख्याएं जो एक से कटे, खुद से भी कटे तथा किसी और संख्या से भी कटे, तो यही आपका क्या है, bhajya sankhya, जिसे इंग्लिश में बात करें तो composite numbers. ओके, तो चलिए इसको उदाहरण से समझते हैं कि आखिर bhajya sankhya का उदाहरण क्या-क्या हो सकता है। गाइज यहाँ पर आपके सामने दस दिख रहा है, जी हाँ आपको दस दिख रहा है। अगर दस में हम एक से भाग लगाते हैं तो एक से पूरा पूरा कट जाएगा, जी हाँ एक से पूरा पूरा कट जाएगा। और इसके बाद हम दो से लगाएंगे तो वो भी पूरा पूरा कट जाएगा, और साथ ही अगर हम पाँच से लगाते हैं तो ये भी पूरा पूरा कट जाएगा, और इसके बाद हम दस से भी लगाएंगे ना तो पूरा पूरा कट जाएगा। तो यहाँ पर आप देखें कितने कितने इसको काट सकते हैं, ये तो एक काट सकता है, दो काट सकता है, पाँच काट सकता है, यहाँ पर दस काट सकता है। तो यहाँ पर आप देखें कितने हो गए, तो एक हो गए, दो हो गए, तीन, चार हो गए। तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा क्या हुआ है, यहाँ पर जरा से इसको बड़ा करते हैं, और यहाँ पर परिभाषा में है कि वे सभी संख्याएं जो एक से कटे, खुद से कटे तथा किसी और संख्या से कटे। तो यहाँ पर दस में वही है यार, क्या है, एक से भी कटा है और किसी और संख्या से भी कटा है और दस से भी कटा, यानी स्वयं से कटा है। तो दस हमारा क्या है, जी हाँ दस हमारा एक bhajya sankhya है। तो क्या आपको bhajya sankhya समझ आई कि नहीं आई? अब चलिए bhajya sankhya की स्टार्टिंग कहाँ से होती है, तो बस आपको bhajya sankhya की स्टार्टिंग ना आपको चार से होती है। कहाँ से होती है? तो bhajya sankhya का स्टार्टिंग चार से होती है। चार के बाद हमारा bhajya sankhya आ जाता है छः, और छः के बाद हमारा आ जाता है आठ, और बारह के आगे जाते जाते क्या हो जाएगा, अनंत। अनंत कहने का मतलब ये आप जहाँ तक ले जाएंगे वहाँ तक जाएगा, कि उसका अंत ही नहीं होगा। ओके, तो बस आपको ये चीज़ें ख्याल रखनी है कि हमारा जो bhajya sankhya होता है ना उसका स्टार्टिंग चार से होता है, और abhajya sankhya की स्टार्टिंग कहाँ से होता है, दो से होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है। तो I hope इस वीडियो से आपको कुछ जानकारियाँ प्राप्त हो गई होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट दिन और नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा। Bye bye, take care, best of luck.